सभापुर शाहदरा शहरीकृत ग्राम में चल रहे अवैध स्क्रैप के उनचास गोदामों को SDM संजय सौंधी ने किया सील। SDM संजय सौंधी के बताने के अनुसार इन गोदामों से वायु और ध्वनि प्रदूषण भारी मात्रा में हो रहा था। गोदाम मालिकों के विरुद्ध अपराध प्रक्रिया संहिता की धारा 133 के तहत कार्यवाही की गई। SDM संजय सौंधी ने बताया कि यह कार्यवाही आगे भी चलती रहेगी।
कहूँगा कि ये इनके मालिकों से मेरा यही यानी कि अनुरोध है।
लेकिन इस सीलिंग से सैकड़ों लोग हुए बेघर और बेरोजगार। उप जिलाधिकारी संजय सौंधी ने सभापुर शाहदरा शहरीकृत ग्राम में चल रहे अवैध स्क्रैप गोदामों के खिलाफ भी मोर्चा खोलते हुए उनचास अवैध गोदामों को सील कर दिया। इन गोदामों से वायु और ध्वनि प्रदूषण भारी मात्रा में हो रहा था। गोदाम मालिकों के विरुद्ध अपराध प्रक्रिया संहिता की धारा 133 के तहत कार्रवाई की गई है। उप जिलाधिकारी ने भविष्य में भी व्यापक जनहित में कड़ी कार्रवाई करते रहने का निश्चय व्यक्त किया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं TV29 news और मैं हूँ आपके साथ उमेश पाल। इस समय हम सब डिवीजन करावल नगर संजय सोधी जी के पास हैं, SDM करावल नगर हैं। आज 133 के तहत कुछ बड़ी कार्रवाई खास करके कबाड़े के गोदामों पे हुई है soniavihar में, जो सभापुर एक्सटेंशन में आती हैं। मैं जानना चाहूंगा आखिरकार कितनी गोदामें बंद सील की गई हैं और कितने गोदामों के ऊपर कार्रवाई हुई है और किसके तहत किस तरह से कार्रवाई हुई है, जबकि आ, काफी हद लेट नाइट तक अभी SDM साहब कार, आ, काम कर रहे थे और उसके बाद काफी गोदामें सील होकर और अभी अभी आए हैं। तो मैं जानना चाहूंगा आखिरकार किस तरह से कितनी गोदामें सील की गई। तो आज जो कार्रवाई हुई है गोदामों पे, वो किसके तहत और कितनी गोदामें सील की गई हैं?
देखिए आप, ये जो अवैध स्क्रैप की जो अवैध यानी कि कीमत यानी कि गोडाउन्स हैं, इसके बारे में सूचना काफ़ी समय पहले से थी और कई प्रकार की शिकायतें भी यहाँ से मतलब यानी आ रही थी। अ, कुछ जनप्रतिनिधियों से भी हमें इस बारे में कुछ उनके रिप्रेजेंटेशन प्राप्त हुए थे और हमने फिर तेरह चौदह लोगों को नोटिस इशू किए थे। उनकी ओर से कोई भी जवाब न प्राप्त होने पर फिर आज जो है मैं वहाँ पर गया अपने दल बल के मतलब साथ में और वहाँ पर मैंने गोदामों को सील करने की कार्रवाई मतलब प्रारंभ की। उनके पास कोई भी वैलिड लाइसेंस वगैरह नहीं, नहीं था। ये जो गोदाम है ये वायु और ध्वनि प्रदूषण का बहुत बड़ा एक यानी कि स्रोत है।
और इसमें हमें डीसीपी कार्यालय की जो टीम है उसका भरपूर सहयोग प्राप्त हुआ। दो बजे दोपहर के करीब ये कार्रवाई प्रारंभ हुई और अभी देर रात्रि तक ये मतलब चली। अभी मैं जस्ट अभी पंद्रह बीस मिनट पहले ही ही अभी यानी कि लौटा हूँ। उनचास गोदाम इसमें मतलब सील हुए हैं और अपराध प्रक्रिया संहिता की धारा 133 के तहत ये कार्रवाई हुई है, जिसके तहत पब्लिक न्यूसेंस को हटाने के लिए SDM को अधिकृत किया गया है।
जिस तरह से लोगों का जो आरोप है, वहाँ के जो गोडाउन के जो मालिक हैं या वहाँ की लेबर है, उनका लगातार ये कहना था कि हमें अभी तक कोई किसी प्रकार का नोटिस नहीं दिया गया, विदाउट नोटिस ये कार्रवाई हुई है, इसको कैसे
ये पूरी तरीके से मिथ्या मिथ्या बातें हैं। कई बार इनको नोटिस हमने मतलब नहीं भेजे हैं, पिछले एक महीने में ही कई बार इनको नोटिस हमने मतलब नहीं भेजे थे और उसके बाद भी इनकी तरफ से कोई प्रतिक्रिया प्राप्त नहीं हुई। बेसिकली ये क्या है कि ये बहुत बड़े एक यानी माफिया का ये एक मतलब हिस्सा है और इनका ये समझना था कि इनके विरुद्ध कोई भी कार्रवाई नहीं हो सकती है। तो हर प्रकार के नोटिसों को ये हल्के में लेकर के यानी कि कि मतलब यानी कि चल रहे थे। तो आज जब इतने व्यापक पैमाने पर कार्रवाई हुई तो ये हतप्रभ रह गए हैं और इस इसलिए ये अनर्गल प्रकार के आरोप प्रत्यारोप मेरे ऊपर खिल, मेरे खिलाफ लगा रहे हैं, जिनमें कोई भी सच्चाई नहीं है।
देखें?
ये इनके जो भी बातें पूर्णतः मतलब मिथ्या से मतलब परिपूर्ण है इन और ये यानी कि आधारहीन बातें हैं।
जिस तरह से आपने अभी एक बात कही कि कुछ लोगों के जो जनता के प्रतिनिधि हैं उनकी भी शिकायतें मिल रही थी, इसके तहत ये कार्रवाई हुई है, तो क्या ये पहले से भी अभी फिलहाल अब आपके द्वारा कार्रवाई हुई है, तो क्या ये मतलब उसको एमसीडी को या आपके कोऑर्डिनेशन के केवल सिंगल टीम आपकी रही या और भी कुछ कोऑर्डिनेशन था बीच में?
मैंने कहा कि ये मतलब डीसीपी कार्यालय की जो पुलिस टीम है और SDM की जो टीम है उनके संयुक्त तत्वाधान में ये कार्यक्रम संपन्न हुआ है।
तो दिल्ली पुलिस के अंदर डीसीपी की टीम और आप जॉइंट ऑपरेशन था क्या?
हाँ, जॉइंट ऑपरेशन था इसमें, लेकिन उसमें सोनिया विहार का थाना शामिल नहीं था।
केवल डीसीपी की टीम को जानकारी थी, सोनिया थाने को जानकारी?
जा, जानकारी थी और ये पिछले दो तीन दिनों से हम लोग इसके बारे में कार्रवाई मतलब कार्रवाई की रूपरेखा नहीं बना रहे थे और उनके इंस्पेक्टर ने ये कहा कि उनके जो बड़े अधिकारी हैं इन अवैध गोदामों से जो यहाँ पर कार्रवाइयाँ होती हैं उससे बहुत ज़्यादा फेडअप हो चुके हैं, उनका मतलब वो परेशान हो चुके हैं, इनफ is enough.
hmm, हम्म।
वो चाहते हैं कि उसके ऊपर में कुछ है कि कार्रवाई हो। तो पिछले दो दिनों से मेरा स्वास्थ्य कुछ ठीक ठाक नहीं था, जैसे कोई थोड़ा स्वास्थ्य ठीक ठाक हुआ तो मैं मतलब आया और मैंने ये कार्रवाई जो है डीसीपी नॉर्थ ईस्ट की जो टीम है और यानी कि और मेरी जो SDM की जो टीम थी उसके संयुक्त यानी तत्वाधान में ये कार्रवाई मैंने मैंने मतलब नहीं की करवाई है।
अभी जिस तरह अगर मान लीजिए कि वो जो डॉक्यूमेंट कुछ दिखा सकते हैं तो क्या ये डी सील होने की उम्मीद है या मतलब अभी ऐसा कुछ नहीं है?
अगर उनके पास वैलिड अगर यानी कि अगर कुछ यानी लाइसेंस है इस प्रकार के यानी कि कागजात हैं तो डीसील करने में हमें कोई इसमें यानी कि हमें कोई हमें कोई यानी हर्ज नहीं है।
किस तरह के डॉक्यूमेंट होने चाहिए जिस पर डी सील हो सकते हैं, क्या डॉक्यूमेंट होंगे?
ये मतलब इनके पास एक लाइसेंस होना चाहिए कि इस प्रकार के वो गोडाउन यानी कि चला सकते हैं और लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यानी लाइसेंस होने का मतलब इनको वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण फैलाने का लाइसेंस थोड़ी यानी दिया गया है।
हम्म।
तो वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण ये नहीं फैला रही है, कैसे नहीं साबित करेंगे? और ये जो टोटल स्क्रैप का माल यानी कि बेचते हैं उसको मतलब यानी बंटवारा करते हैं उसको, उसकी मतलब कटिंग भी, भी, भी लोग करते हैं, जिससे भारी मात्रा में यानी वायु वायु प्रदूषण होता है। तो इनके खिलाफ कार्रवाई लगभग होकर के ही होकर के नहीं रहेगी, आप मान करके आप नहीं चलें।
इसी पॉल्यूशन को लेके लगातार पहले भी एमसीडी ने जो कार्रवाई की थी और साथ में एनजीटी थी, दिल्ली पुलिस भी थी, तब भी जॉइंट ऑपरेशन हुआ था। उसके बाद भी कुछ गोडाउन, ये लगातार जो गोडाउन रन हो रहे थे वो कैसे?
हम्म। अब देखिए ये सब जैसे मैंने कहा कि इस इनको काफ़ी मतलब संरक्षण प्राप्त है कुछ लोगों का, और इनके विरुद्ध जब भी कार्रवाई होती है कुछ समय तक के लिए बंद होते हैं, उसके बाद ये वापस रीओपन री रीओपन यानी कि हो जाते हैं। तो इस वजह से शायद ये अभी तक चालू मतलब थे, लेकिन पिछले पंद्रह महीने का जो मेरा कार्यकाल रहा है, मैंने पहली बार इनके खिलाफ कार्रवाई मतलब की है, और मैं ये मानता हूँ कि बार की कार्रवाई यानी कि निर्णायक होगी और काफ़ी सख्त होगी।
हाँ, ऐसे नहीं थे जिन्होंने ये इस तरह की कार्रवाई की हो।
जी।
एमसीडी ने जरूर सर की थी, लेकिन अभी तक SDM द्वारा पहली कार्रवाई आपके द्वारा हुई है।
जी।
और दिल्ली पुलिस के नॉर्थ ईस्ट संजय सेन जो डीसीपी हैं, उनकी टीम के बारे में क्या
जी। अ, उनका काफ़ी ज़बरदस्त सहयोग रहा और वो काफ़ी ज़्यादा पिछले दो तीन दिनों से मेरे संपर्क में थे और वो ये कह रहे थे कि आप टाइम निकाल के आइए, आप थोड़ा जल्दी ठीक होइए, क्योंकि इन लोग बहुत ज़्यादा इन लोगों ने सर पर सारा चीज़ें यानी कि उठा ली हैं, बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गए हैं ये जो मतलब इलीगल यानी माफिया जो है स्क्रैप का, इनके ऊपर नकेल डालनी बहुत ज़्यादा यानी कि आवश्यक है।
हम्म।
तो ये कार्रवाई बेसिकली होनी चाहिए थी चौदह तारीख को, तो ये दो दिन लेट होकर के आज सोलह तारीख को ये मतलब कर पाना मेरे लिए संभव हो सका, मेरे कुछ व्यक्तिगत स्वास्थ्यगत स्वास्थ्यगत कारणों के के कारण से।
हम्म। हम्म। सर, अंत में क्या ये कार्रवाई को यहीं स्थगित माने जाएं कि अभी और कुछ हो सकता
नहीं, आगे आगे और चलेगी, और भी और भी गोडाउन है। अभी तो क्या था कि, कि अंधेरा घिर आने की की वजह से अभी हमें कार्य अपना नहीं रोकना पड़ा, आगे भी हम कार्रवाई
है? की तरफ से उसमें भी लगातार पहले देखा गया है कि जो पॉल्यूशन के रहते भी ये सब कुछ और बंद नहीं हुआ, जबकि पॉल्यूशन दिल्ली का बहुत हाई लेवल पर रहा, उसके बाद भी नहीं बंद रहा।
हाई लेवल पे, जबकि जबकि soniavihar क्षेत्र का भी जबकि खुला क्षेत्र है तो यहाँ पर पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन कम होना चाहिए, लेकिन यहाँ का पॉल्यूशन कभी कम नहीं होता है।
जी। हम्म।
अभी मतलब पाँच सौ के ऊपर तक यानी पहुँच गया था एयर क्वालिटी, मतलब इंडेक्स। कोई इंडस्ट्री है भी नहीं जबकि यहाँ पे इंडस्ट्री नहीं है, एरिया बहुत ज़्यादा खुला हुआ है, तब भी यहाँ पे इतना ज़्यादा मतलब एयर पॉल्यूशन होना ये बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब बात थी।
हम्म। हम्म।
तो इसके खिलाफ कहीं ना कहीं से कार्रवाई तो हमें करनी ही थी। तो मैंने अपनी ज़मीर की बात को मतलब नहीं सुना है और उसके खिलाफ मैंने कार्रवाई मतलब की है।
जो कार्रवाई आपने की सर बहुत काबिल तारीफ है। क्या इसमें आपको कुछ भय भी नजर आता है?
अब जो कार्रवाई होनी थी मैंने कर दी, उसका जो भी अंजाम होगा वो देखा जाएगा, लेकिन ये बात है कि मैंने सत्य की राह पे अपना कदम आगे यानी बढ़ाया है। अब इसका जो भी अंजाम होगा हम मैंने देख लेंगे।
उत्तर पूर्वी जिला अधिकारी करावल नगर संजय सौंधी ने कार्यवाही करते हुए 500 लीटर अवैध एसिड जब्त किया और इसे करावल नगर थाने के सुपुर्द कर दिया। Delhi poison possession and sales rules 2015 के तहत एसिड का अवैध रूप से संग्रह और विक्रय करना मना है। माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा भी लक्ष्मी विरुद्ध भारत संघ के बाद ये फैसला सुनाते हुए एसिड का अवैध रूप से संग्रहण और विक्रय पर चिंता व्यक्त करते हुए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। इन दिशा निर्देशों के तहत संबंधित अनुविभागीय दंडाधिकारी को अवैध संग्रहण एवं विक्रय का मामला पाए जाने पर पचास हजार रुपए तक का जुर्माना लगाने का अधिकार दिया गया है। तेजाब फेंकने की बढ़ती घटनाओं के मद्देनजर एसिड का संग्रहण और विक्रय पर निगाहें बनाए रखने के तारतम्य में उप जिला अधिकारी करावल नगर द्वारा ये कार्यवाही रेयांश इंडस्ट्रीज ग्राउंड फ्लोर खसरा नंबर चौदह करावल नगर इंडस्ट्रियल एरिया के प्रोपराइटर राकेश सबरवाल के विरुद्ध की गई।
द्वारिका के मोहन गार्डन में जिस तरह से एक सत्रह साल की बच्ची पर, स्कूली छात्रा पर एसिड फेंक कर तीन बाइक सवारों ने जो हमला किया है, उसके ऊपर भी कुछ अभी जो तथ्य निकल के आया उसमें यह था कि दिल्ली में बड़े आसानी से कई जगह एसिड मिल जाता है। और जब इस कहानी में खास करके देखा गया है कि जो एसिड है वो एसिड ऑनलाइन खरीदा गया है, तो इस पर आज SDM करावल नगर संजय सोनी ने भी एक बहुत बड़ी कार्रवाई की है। अब मैं जानना चाहूंगा कि क्या वो कार्रवाई थी सर, कितने लीटर था वो एसिड?
500 लीटर था, 30% हाइड्रोक्लोरिक एसिड था, वो हमने उसको यानी बरामद किया। हमने उस बंदे से पूछा कि आपने इसको कहाँ से ख़रीदा, आपकी क्या पास इसके कुछ यानी खरीद की कोई नहीं रसीद वगैरह है, तो वो यानी बता नहीं पाया। उसने ये कहा कि मैं इसको फिटकरी बनाने में मतलब यूज़ करता हूँ, जबकि उसके पास एमसीडी का सिर्फ यानी कि ट्रेड यानी कि लाइसेंस था, तो मैन्युफैक्चरिंग का कोई लाइसेंस उसके पास मैंने मैं यानी था ही नहीं। और ये और इस एसिड का क्या उसका यानी कि अकाउंटिंग है, कहाँ से आया है, उसके बारे में वो कोई भी जवाब दे पाने में यानी कि असमर्थ रहा। तो फिर Delhi poison possession and sales rules 2015 की धारा जो धारा 11 के तहत SDM को यह अधिकार प्राप्त है कि वो इनकी इनका पूरा रजिस्टर का यानी कि चेक करे, तो उसमें अनियमितता पाई गई है। तो इसमें फिर मैंने 500 लीटर जो हाइड्रोक्लोरिक यानी कि एसिड था जो कि 30% सांद्रता का था, उसको जब्त किया और करावल नगर थाने की पुलिस को इसका इसका नहीं सौंपा है।
वो इस तरह का एसिड था क्या, मतलब किसी दुकान पे था या वो किसी फैक्ट्री वो बन रहा था वहां पर?
फैक्ट्री में था। हाँ, फैक्ट्री में था ये। नहीं, बन नहीं रहा था। फैक्ट्री में किसी और का किसी और कार्य को किसी और कार्य को संपादित करने के लिए उसका यूज़ किया जा रहा था।
वो अन्य जगहों पर सील कर रहे थे या फिर वो मतलब अपने यूज़ के लिए?
वो उनके स्वयं के यूज़ के लिए था।
हम्म।
लेकिन वो एसिड आया कहाँ से? इसका इसका उनके पास में कोई भी कागजात वगैरह नहीं नहीं थे। और इस इस प्रकार से मतलब मतलब एसिड का जो संग्रहण है वो यानी कि अवैध है और विक्रय भी इस प्रकार से करना नहीं कि अवैध। मैंने पूछा कहाँ से खरीदा? मैंने वो उन्होंने बोला कि हमने अपने गली के जो है दो तीन लोग हैं, ये ढंग का सप्लाई करते हैं उससे हमने खरीदा। मैंने पूछा कौन लोग वो हैं? तो उनका नाम वो यानी वो मतलब बता नहीं पाए।
इन गोडाउनों की बात करें तो कई लोगों ने इस चीज़ का हवाला दिया है कि वहाँ सैकड़ों के हज़ारों की तादाद में मजदूर जो है अब बेघर हो जाएँगे, जो कि वहीं उन्हीं गोडाउन में रहते थे, या फिर उनके उनका आसियाना और उनका काम उस पर प्रभावित होगा। उसके लिए क्या कहना
कहूँगा कि ये उनके मालिकों से मेरा यही है नहीं कि अनुरोध है कि वे शीघ्रातिशीघ्र इस बारे में जो भी मतलब आवश्यक नहीं दस्तावेज़ हैं वो वो मतलब पूर्ण करें और जो स्क्रैप को जो स्क्रैप के यानी कि निस्तारण की जो उचित प्रबंध है होता है उसका उचित प्रबंध करें, वैज्ञानिक विधियों का उसका यानी कि यूज़ करें। अगर वो वायु प्रदूषण फैलाते रहेंगे तो उनकी फैक्ट्रियाँ जो है, गोडाउन जो है वो मतलब खुल नहीं पाएँगे। मैं इसके बारे में इतना ही नहीं कह सकता। मैं सिर्फ कानूनी पक्ष पर ही बात मैं मतलब करना चाहूँगा।
आपने देखा कि लगातार जो कबाड़े के गोदाम हैं उन पर कई बार कार्रवाई तो हुई है, लेकिन कार्रवाई के साथ साथ वो निरंतर गोदाम चलते रहे हैं और कार्रवाई भी दिखी है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ वो कागजों में। और अगर बात करें हम गोडाउनों की तो वो गोडाउन कभी भी इस तरह से सील नहीं हुए जिस तरह से आज सील किए गए हैं। लेकिन अगर सीलिंग की बात करें तो पहले एमसीडी भी सील कर चुकी है, विगत कई बार ऐसे सील हो, हो चुके हैं, लेकिन फिर भी ये गोदाम किस तरह से चल जाते हैं और किस तरह से इनको ये राह मिल जाती है इस काम करने की, ये अपने आप में देखने वाली बात है। लेकिन आज SDM करावल नगर संजय सौंधी द्वारा जो बताया गया है उसमें बहुत बड़ी कार्रवाई हुई है और उस कार्रवाई के तहत मुझे लगता है कि अब इनके लिए, लेकिन उसमें एक प्रावधान है कि अगर वो इस तरह के कोई डॉक्यूमेंट्स लाते हैं तो जरूर उनको राहत दी जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी देखने वाली बात यह है कि उसमें पॉल्यूशन को लेकर जो वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण को लेकर जो बात कही है SDM साहब ने, वो अगर कहाँ से प्रमाणित करेंगे और या कैसे डिफाइन करेंगे कि वो प्रदूषण नहीं होता। अगर प्रदूषण नहीं होता तो उसके डॉक्यूमेंट भी चाहिए होंगे, जो अगर डीसील कराने वाले लोग अगर प्रयास करेंगे तो। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज SDM करावल नगर ने एक ऐसे तेजाब माफिया को पकड़ा है जिसके पास 500 लीटर तेजाब मिला है, जो कि ये घटना जब दिल्ली में द्वारिका के मोहन गार्डन में हुई उसके बाद से ये सक्रिय ऑपरेशन चलाया गया और एक बहुत बड़ा ऑपरेशन आज किया है जिसमें कबाड़े के गोदाम भी बंद हुए, साथ में ये 500 लीटर तेजाब को भी जब्त किया गया है। कैमरा पर्सन रंजना शर्मा के साथ में उमेश पाल, TV29 Delhi.